Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की दो मशहूर हस्तियां Arzoo kazmi जी और उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं Arzoo kazmi और आप देख रहे हैं Point of View। हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब। बहुत शुक्रिया सर, क्या जा पाए।
My pleasure, my pleasure, thank you so much.
Sir आज दो तीन चीजों पे बात करेंगे। एक तो एससीओ के बाद जो है डॉक्टर जयशंकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है भारत जाके, तो उस पे भी बात होगी। साथ साथ जैसा कि आपको पता है कि पीएम मोदी जो है वो रशिया जा रहे हैं, उस पर भी बात होगी। यहाँ पर भी आईनी तरामीम वगैरह चल रही हैं, तो इन सारी सिचुएशंस को आप कैसे देखते
देखें आरज़ू, सबसे पहले तो मैं जो जिस चीज को कवर करना चाहूंगा कि एससीओ को, एससीओ जो थी हुई है पाकिस्तान में, वो किसने करवाई और उसमें पाकिस्तान ने अपने टारगेट अचीव किए या नहीं किए।
हैं? हम्म।
टारगेट ये था कि पाकिस्तान आइसोलेशन में था, तो ताकि उसके बाद क्या इमेज चेंज हो पाएगा, कितना उन्होंने किस हद तक अपने आप को अचीव किया।
हम्म।
डॉक्टर जयशंकर साहब आए, उन्होंने कौन से मैसेजेस, कौन से उन्होंने जो इशारे छोड़े हैं अपनी स्पीच के दौरान भी और दूसरा वापस जाके भी उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। तो इस सारी चीजों को कवर करते हैं। सबसे पहले तो ये मैं कहना चाहूंगा कि आगाज तो अच्छा हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है, बल्कि इस आगाज में सबसे जो बेहतर चीज आई है वो बरखा दत्त ने जो इंटरव्यू किया था नवाज शरीफ साहब का, जिसमें उन्होंने कहा है कि मोदी जी को आना चाहिए पाकिस्तान में, और फिर हमने 75 साल जंगों में जाया किए, हम 75 साल, साल मजीद जाया नहीं करना चाहिए। ये बिगिनिंग से उन्होंने कहा, ये इस, इससे अच्छा स्टार्ट हुआ। फिर उसके बाद इसको हमारे पाकिस्तानी और भारतीय मीडिया ने किस तरह लिया, एक तो भारत की तरफ से एतराज आता रहा मीडिया की तरफ से कि उनको रिसीव करने के लिए कोई सिग्निफिकेंट पर्सनैलिटी नहीं आई, जो कि मेरे ख्याल में भी जानी चाहिए थी, क्योंकि इस वक्त की जरूरत थी। डिप्लोमेसी की जो है जरूरत रिलेशनशिप की पाकिस्तान को है, भारत को नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो pakistani media जस्टिफाई करता रहा कि बिलावल भुट्टो साहब को जो था प्रोटोकॉल वो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का किसने दिया। फिर उसके बाद इसहाक डार साहब के साथ बैठे, pakistani media ने वहां से स्पेकुलेट किया कि शायद क्रिकेट शुरू होने वाला है, जिसको फॉरेन, जो फॉरेन अफेयर मिनिस्ट्री है भारत की, उन्होंने उसको फॉरन डिनाई किया है। डॉक्टर जयशंकर साहब ने मॉर्निंग वॉक की, हाई कमीशन ऑफिस के अंदर पौधा लगाया, ये सारी अच्छी चीजें थी, मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। जो पहले समझा जाता था, जो एक दूसरे के ऊपर तनकीदी अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे, इस तरफ से कश्मीर को, दूसरी तरफ से दहशत गर्दी की सपोर्ट को, वो इस दफा नहीं हुए। ये भी एक, इसको भी कामयाबी समझा जा रहा है इसमें। और मैं समझता हूँ चले एक एक स्टेप मजीद आगे से ही आ, कुछ नेगेटिविटी जो है वो रुकी। आ, लेकिन अब ये बताना चाहिए कि एससीओ किस तरह हुई। एससीओ सारी की सारी एफर्ट जो थी वो वो चाइना की, चाइना इसके पीछे था, चाइना चाहता था कि एससीओ हो और वो पाकिस्तान में हो, क्योंकि अब देखना यह है कि एससीओ क्या है। एससीओ को समझा जाता है कि एंटी नेटो एंटी वेस्ट एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको चाइना अपने एक प्रोपोगंडा या अपना एक टूल समझ के उसको इस्तेमाल करता है। हालांकि एससीओ से तकरीबन दो दिन पहले, कुछ दिन हफ्ता पहले, दो चाइनीज को कराची एयरपोर्ट के पास मार के पूरी कोशिश की गई कि एससीओ ना हो सके। फिर हमारी एक बहुत बड़ी सियासी पार्टी है, उनको भी यही था, तशवीश थी, वो भी चाहते थे कि एससीओ ना हो, वो भी आगे चल के हम बात करते हैं। लेकिन सारी चीजों के इस सारी चीजों में ये अच्छा स्टेप रहा। अब आपने अपना इमेज सॉफ्ट करने की पूरी कोशिश की, सिग्नल भेजा कि हम सफारती तौर पर हम तैयार हैं, अब हमारे साथ बिजनेस किया जाए, डील की जाए। उसका जवाब अब मैं जो डॉक्टर जयशंकर साहब की स्पीच है उसके अंदर भी उन्होंने ये कहा कि जो एससीओ है जिसका टारगेट है कनेक्टिविटी और एक्सपेंशन ऑफ बिजनेस और सारा कुछ ये चीजें और एनर्जी और सारा कुछ, लेकिन जब तक पीस नहीं होगा तिजारत किस तरह होगी। मैं एग्री करूंगा इस बात से। मैं हमेशा आपको ये कहता हूं, जहां सुकून ना हो, जहां लॉ एंड ऑर्डर ना हो, वहां पे लोग कारोबार नहीं करते, बल्कि लोग वहां से भागते हैं। बात जाती दफा उन्होंने भी, बल्कि एक भारतीय बहुत बड़े न्यूज़पेपर ने लिखा था उनके होते हुए कि डॉक्टर जयशंकर के jabs towards Pakistan and China. लेकिन उन्होंने जाती दफा शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा किया, उन्होंने कहा कि thank you for that, for the SCO, for your hospitality. और फिर जाके उन्होंने वहां पे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि वी आर पैसिव, हम हर चीज का जवाब प्रॉपरली देंगे, चाहे नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, ये भी एक उसमें अच्छी चीज। अब उसके बाद आगे क्या होगा? आप पाकिस्तान ने अचीव कर लिया, मैं समझता हूं काफी हद तक अचीव किया, हालांकि खतरे मौजूद थे। आ, आपके 12 एम्बेसडर्स के ऊपर अटैक हुआ स्वात में आज से दो तीन हफ्ते पहले, फिर बलूचिस्तान में पंजाबियों को घरों में घुस घुस के मारा जा रहा है।
कराची एयरपोर्ट पे चाइनीज को मारा गया। इसके बावजूद डी चौक में हमले का इनको था मुर्शिद पाक ने कहा था कि हमला किया है, लेकिन इसके बाद ये अचीव कर लिया। अब आगे कहां जाएंगे? अब आगे आपका, चलिए अब अगली बात करते हैं जो खासकर मोदी साहब ब्रिक्स में जा रहे हैं, जो ये मैं इसका जाना चाहिए, बड़ा अच्छा मौका है और बहुत अच्छा कर रहे हैं, जा रहे हैं। 22 और 23 अक्टूबर के अंदर वहां ब्रिक्स में काजान के अंदर मुलाकात होगी और मैं समझता हूं कि वेस्ट के लिए बड़ा अच्छा है। जो इस वक्त वेस्ट ने मजाक शुरू कर रखा है भारत के साथ, जिसके पीछे मैं हमेशा ये कहता हूं भारत की तरक्की इनको चुभती है, भारतीय लोगों का इन्फ्लुएंस दुनिया के अंदर जो है वो गोरा इस वक्त हजम नहीं कर पा रहा है। ये बहुत बड़ा इशू और ये इशू इशू होता रहेगा। ये रिसेंट मजाक देखे आपने, ट्रूडो ने किया, फिर खुद ही स्पीच में इसने कहा कि हाँ हमारे पास प्रूफ कोई नहीं है, इंटेलिजेंस बेस्ड। और इंटेलिजेंस तुम्हारी किस चीज की है यार? इंटेलिजेंस तुम्हारी जो फाइव आई बनाते हो, कभी सिक्स आई बनाते हो। इराक में तुम कहते थे सद्दाम हुसैन के पास वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है, उनको तुमने मार मार के उनकी बुरी हालत कर दी, वहां पे चार टुकड़े हो चुके हैं इराक के। उसके बाद आप लीबिया देख लो, ये इनकी इंटेलिजेंस है, कोई शवाहिद मौजूद नहीं है वहां पे ट्रूडो के पास। लेकिन ये कि उसने इतना बड़ा एक काम किया है कि हाई कमिश्नर संजय कुमार वर्मा को कहता है ये they are in criminal activities. चले, लेकिन ब्रिक्स में जाना चाहिए, जाएंगे मोदी साहब, जाके गले मिलेंगे पुतिन से तो ठंड पड़ जाएगी वेस्ट को भी और सबको। क्योंकि इस देखें बात ये होती है, अगलों की उनकी इकानमी दुनिया की पांचवी इकानमी है।
बिल्कुल।
2000 और उस वक्त 2047 तक उनकी 30 ट्रिलियन की इकानमी होगी, तीसरी बड़ी इकानमी। तो ये इस तरह के ये चौंचले जो कर रहे हैं इनको आ, पता तो खैर वो बैकफुट पे तो आ गए ट्रूडो साहब, लेकिन it's too late मेरे ख्याल में, डैमेज हैज बीन डन। और इसमें आ, उनका वैसे भी मैंने कहा था इसका कोई माने नहीं रखता इस वक्त जो बाइडन और ट्रूडो का, जब कहते हैं ना कि इसको कहते हैं लैम डक प्रेसिडेंट, कि वो उसके पास कोई इख्तियार नहीं, पॉपुलैरिटी नहीं, कोई ऐसा कद, ऐसा कदम उठा नहीं सकता जो मुल्क के लिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लूज कर चुके। ये तो बड़ी मुश्किल से सर्वाइव कर पाया पिछले दिनों अपना वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। लेकिन मैं समझता हूं कि मोदी साहब का जाना बहुत जरूरी था, उसमें वो बहुत अच्छा कर रहे हैं, जा रहे हैं, आ, और आ, इनको भी पता चलना चाहिए कि India has options, Bharat has options.
बिल्कुल ऐसे।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव व्यूज और एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।